आप सभी को शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। 3 अक्टूबर से लेकर 12 अक्टूबर तक शारदीय नवरात्रि चलेंगे और ये नवरात्रि सभी के लिए बहुत ही विशेष होता है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हमारे संस्थान में नवचंडी अनुष्ठान का आयोजन इन नवरात्रों पर किया जा रहा है। अगर आप माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों का आशीर्वाद प्राप्त कर अपने जीवन में सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो इस अनुष्ठान से जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। अहंकार तब उत्पन्न होता है जब हम ये भूल जाते हैं कि प्रशंसा हमारी नहीं हो रही है, हमारे गुणों की हो रही है। और जैसे ही अहंकार हमारे मन में आता है, हमारे वो गुण नष्ट होना प्रारंभ हो जाता है। इसीलिए जीवन में एक केवल सबसे बड़ा जो हमारा दुश्मन होता है वो होता है हमारा अहंकार, हमारा ईगो, जो कि आज के टाइम में हर व्यक्ति का बहुत ज़्यादा है। एक छोटे से बच्चों में भी बहुत ईगो आ चुका है। इस अहंकार को अपने अंदर उत्पन्न न होने दें, क्योंकि अगर आपके अंदर ये ईगो शुरू हो गया, ईगो पलने लग गया, तो आप समझिए आपका पतन प्रारंभ हो जाएगा। कभी भी किसी भी काम में आपको सफलता नहीं मिलेगी और धीरे-धीरे जो सफलता है वो आपसे दूरी बना लेगी। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 29 सितंबर रविवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि आज है, जो कि दोपहर चार बजकर सैतालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि पूर्ण रात्रि रहने वाला है। चंद्रमा आज सिंह राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। साध्य योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से साढ़े छह बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज भी पितृपक्ष चूंकि चल रहा है तो उससे रिलेटेड ही मैं आपको उपाय दूंगी। तो इन उपायों को जानने के लिए, और परंतु इन उपायों को आपको पितृपक्ष के दौरान करना जरूर है। अगर आप अपने प्रथम देवता, देखिए देवता देवी देवताओं की हम पूजा आराधना करते हैं, पर जो हमारे सबसे प्रथम देवता है जिनकी पूजा आराधना करनी चाहिए वो हमारे पितृ होते हैं। इसीलिए अपने प्रथम देवता पितृ को प्रसन्न करने के लिए आपको इन उपायों को पितृ पक्ष के दौरान जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये पक्ष उन्हीं का होता है, उन्हें ही प्रसन्न करने का होता है, उनका आशीर्वाद ग्रहण करने का होता है। तो इन उपायों को जरूर करें। बढ़ते हैं आगे और शुरुआत करते हैं वीकेंड के दैनिक राशिफल की, और शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके आर्थिक पक्ष को मजबूत कर देगा। डिसीजन मेकिंग भी कहीं ना कहीं जाकर आपके अंदर स्ट्रांग होती हुई दिखाई देगी। आपकी फैमिली का विशेष रूप से आज के दिन आपको अपनी मदर का बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। माँ से जो भी प्यार, दुलार और सपोर्ट मिलता है तब व्यक्ति में एक अलग ही ताकत, एक अलग ही एनर्जी आ जाती है। आज के दिन आप हर सिचुएशन से बाहर निकल जाएंगे और किसी भी कठिन सिचुएशन को हैंडल आसानी से कर लेंगे। पितृ पक्ष के दौरान आपको श्रीमद् भगवत गीता का पाठ करना चाहिए। गीता पाठ के बाद दान जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन फाइनेंशियली थोड़ा सा सोच समझ कर चलें, कोई भी डिसीजन जल्दबाजी में ना लें। आज के दिन अपने छोटे भाई बहनों को, अपनी फैमिली को अपने बड़े डिसीजन में इंक्लूड जरूर करें, जिससे आप गलत डिसीजन लेने से बच जाएंगे। आज के दिन आपकी कोई बड़ी विश पूरी हो जाएगी, जिससे आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। पितृ पक्ष में हर रोज कौवों को भोजन कराने के लिए घर की छत पर छोटे-छोटे टुकड़े आपको खाने के जरूर रखने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन फाइनेंशियली स्ट्रांग दिखाई देंगे। आज के दिन आपको कहीं से अचानक धन लाभ भी मिलेगा, यानी अगर आपने किसी को उधार दे रखा है, बहुत लंबे टाइम से आप परेशान हैं कि वो आपका उधार नहीं चुका रहा है, तो वो चुका के जा सकता है, या फिर अचानक से कोई लाभ, कोई धनागमन की संभावना बनी हुई है। रास्ते कौन-कौन से हैं, प्रोसेस कौन-कौन से हैं, वो आपको पता है। आज के दिन आपको कुटुंब से भी मान सम्मान मिलेगा और समाज में कोई बड़े प्रोग्राम के लिए आपको चीफ गेस्ट बनाकर बुलाया जा सकता है। पितृपक्ष में हर रोज कौवों को भोजन कराने के लिए घर की छत पर छोटे-छोटे टुकड़े खाने के जरूर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपका आकर्षक व्यक्तित्व हर व्यक्ति को आपकी तरफ आकर्षित करेगा। आज के दिन कला के क्षेत्र में आप कोई बड़ा नाम प्राप्त कर सकते हैं, कोई बड़ा मेडल या फिर कोई बड़ा अनाउंसमेंट आपके लिए हो सकता है। आज के दिन आपकी किस्मत बदलेगी और आज आप जो भी कार्य हाथ में लेंगे उसमें डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। पितृ पक्ष में रोज कुत्तों को रोटी अवश्य खिलाएं, मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलानी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। खर्च की स्थितियां जो अब तक इम्बैलेंस हो रखी थी, आज के दिन वो बैलेंस हो जाएगी। आज के दिन आप मैनेज करना सीख लेंगे, मनी मैनेजमेंट आपको आ जाएगा। आज के दिन आप जो भी कार्य करेंगे उसमें परिवार की सहमति रहेगी। आज के दिन आप अपनी फैमिली के साथ में अच्छा और क्वालिटी टाइम भी बिताएंगे। पितृ पक्ष में हर रोज घर के पितरों के नाम पर धूप अवश्य दें। इसके लिए जलते हुए कंडे यानी उबले उपले पर सब्जी पूड़ी के छोटे छोटे टुकड़े अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन अच्छे लाभ की स्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। वीआईपीज आपके सर्कल में जुड़ेंगे, आपके मित्रों की संख्या में वृद्धि होगी। वहीं घर में लग्जीरियस आइटम की खरीदारी आज के आज आपके द्वारा की जा सकती है। आज के दिन सामाजिक कार्यक्रमों में परिवार के साथ आप हिस्सा लेते हुए दिखाई देंगे। पितृपक्ष में जिस भी मृतक का श्राद्ध हो उसकी मनपसंद चीजें बनाकर ब्राह्मणों को भोजन कराने से पितरों का आशीर्वाद मिलता है और घर में हमेशा बरकत रहती है। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके उत्तम लाभ की परिस्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। वहीं पिता से चल रहे मतभेद भी समाप्त हो जाएंगे। आज के दिन आपको कोई शुभ समाचार अपने परिवार से प्राप्त होंगे और घर में मेहमान आ सकते हैं। पितृपक्ष में श्राद्ध के दिन मरने वाले की उम्र के अनुसार गरीबों को वो चीजें दान करनी चाहिए जो उन्हें पसंद थी, इससे उन्हें शांति मिलती है। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आज के दिन आप अधूरे पड़े हुए कार्यों को फटाफट से पूरा कर लेंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। मित्रों के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। पितृ पक्ष में यदि आप तर्पण नहीं कर पा रहे हैं तो अपने पूर्वजों के नाम से सफेद मिठाई का दान गरीब और असहाय बच्चों में जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज आपके कार्य फटाफट से होंगे। यात्राएं करते समय अपने सामान का विशेष रूप से ध्यान रखें। अजनबी लोगों पर भरोसा बिल्कुल भी ना करें। आज के दिन बहुत सतर्क और सावधान होकर चलें, यानी आपकी बड़ी हानि यानी नुकसान का आपको सामना न करना पड़े। पितृ तर्पण में काले तिल का उपयोग जरूर करें। ऐसा करने से पितृ कृपा करते हैं और पैसों की कभी भी कमी नहीं आती। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में निर्णय न लें। कोई भी कार्य करें तो सोच समझकर उस कार्य को पूरा करें। आज के दिन यात्राएं सुगम रहेगी। आज के दिन आपको अपनी लाइफ पार्टनर का पूरा सहयोग मिलेगा। पितृ पक्ष में किसी गौशाला में हरी घास दान करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी कार्य न करें। आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। आज के दिन शत्रुओं से भी सावधान रहें, कान भरने वालों से थोड़ा सा दूर रहें। आज के दिन आपको अपनी फैमिली का पूरा सपोर्ट रहेगा। पितृ पक्ष में पहली रोटी गाय को और अंतिम रोटी कुत्ते के लिए निकालें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आपके जीवन में बढ़ सकती है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना चाहिए। आज के दिन कोई भी कार्य करें तो सोच समझ कर उसमें आगे बढ़ें। किसी भी कार्य में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। करियर को लेकर शुभ समाचार मिलेंगे। वहीं आज के दिन आत्ममंथन कर अपनी गलतियों को सुधारने का प्रयास करेंगे। पितृ पक्ष में पशु पक्षियों को अन्न जल देने का विशेष लाभ प्राप्त होता है। इन्हें भोजन देने से भी विशेष लाभ होता है। इन्हें भोजन देने से पितृ पक्ष पितृगण संतुष्ट होते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। तो ये है 29 सितंबर रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।